Hello friends, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज कला वर्ग की ना ही रीजनिंग की क्लास नहीं हो पाई है, आज करंट अफेयर की इसी टाइम पे आपकी क्लास हो रही है, ठीक है। तो करंट अफेयर के टॉप 50 क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ। इन प्रश्नों को आपको नोट करना है, जिसमें जिसमें मैं इंपॉर्टेंट लिख दूँ। आपको मैं बता दूँ, आपके एग्जाम में जो जीके जिसके क्वेश्चंस 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें कम से कम 5 से 6 प्रश्न 100% करंट अफेयर के प्रश्न पूछे जाएंगे और जितना मैं करंट अफेयर करा दूंगा उससे बाहर नहीं आएगा। आज ये करंट अफेयर की 10वीं क्लास है और भी 9 क्लासेस को नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको स्पेशल करंट अफेयर की प्ले लिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको सारी की सारी क्लासेस देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोग डेली क्लासेस का टाइमिंग देख सकते हैं, तो डेली टाइम से आप लोग क्लास को ज्वाइन कर लिया करें, ठीक है। चलिए सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। जिन प्रश्नों में स्टार लगाऊं, इंपॉर्टेंट लिखूं, उन्हीं प्रश्नों को आपको नोट करना है, ठीक है। सबसे पहला प्रश्न कि भारत के किस शहर में स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर विकसित करने के लिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और यूएई डीपी वर्ल्ड के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है, किस शहर में भारत के, ये आपको बताना है। तो ध्यान रखना ये जो है किया गया है वाराणसी में, ठीक है। पहला का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में रूस की जगह किस देश को शामिल किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसमें जो है शामिल किया गया है चेक गणराज्य को रूस की जगह, ध्यान रखना। दूसरा का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स 2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको यूपी से बीएड करना है या बिहार से बीएड करना है तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी UP B.Ed entrance exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न, मई 2022 में हुए नियुक्तियों में कौन सम्मिलित है, बताइए कौन सम्मिलित है। सभी लोग हर प्रश्न का जवाब जरूर दिया करें और इसमें से क्वेश्चन फंसेगा इस क्लास से, ठीक है। और जो भी 9 क्लासेस हो गई हैं उन क्लासेस को जरूर जाके देखिएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाया हूँ उनको नोट कर लीजिएगा। शॉर्ट नोट्स आप लोग बनाते चलेंगे, ठीक है, लास्ट में रिवीजन के काम आएगी। तो यहाँ पे एलिजाबेथ बोर्न ये फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है, बिल्कुल सही है। एंथनी अल्बनीस ये ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं, बिल्कुल सही है। विनय कुमार सक्सेना ये दिल्ली के नए जो है उपराज्यपाल बने हैं, बिल्कुल सही है। और हसन शेख महमूद ये सोमालिया के राष्ट्रपति हैं। तो सभी कथन भाई सही हैं, इसमें उपयुक्त सभी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सबको नोट कर लेना, एक एक पॉइंट चारों को, ठीक है। चलिए डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, हाल ही में प्रकाशित पुस्तकें एवं लेखकों में कौन सम्मिलित है, आपको बताना है, बताइए। 4 का जवाब दें सब लोग।
तो यहाँ पे listen to your heart the London adventure ये रॉस्किन बॉन्ड की है। अ प्लेस कॉल्ड होम ये प्रीति सेनाई की है। द इंडिया स्टोरी ये विमल जालान की है। बिल्कुल सभी सही हैं, ठीक है। चलिए सो मैं लेते हैं सब। चलिए, हाल ही में हुए निधन एवं संबंधित क्षेत्र में कौन संबंधित है? फाइव का जवाब देंगे तो लियोनिद क्रावचुक ये यूक्रेन के राष्ट्रपति थे। अब्दुल गफ्फार चौधरी ये बांग्लादेश की क्रांतिकारी भाषा आंदोलन गीत के गीतकार थे। और एंड्रयू साइमंड्स ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर थे। तो सभी मतलब सही है इसमें, ठीक है। चलिए, और स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं ये हमारा B.Ed entrance exam का कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। अगर अभी तक आप लोग इसे परचेज नहीं किए हैं तो ज़रूर से ज़रूर परचेज कर लीजिएगा। बहुत ही हेल्पफुल ये Crash course है। मात्र एक सौ साठ रुपये में आपको मिल रहा है B.Ed entrance exam का पूरा मटेरियल। इसमें सभी सब्जेक्ट के, जैसे आपकी हिंदी हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, सब्जेक्ट एबिलिटी हो गया, सभी सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज पाँच हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पाँच हज़ार क्वेश्चन बहुत होते हैं, इसे अगर आप लोग तैयार कर लेते हैं तो एग्जाम अच्छे नंबरों से आपका निकलेगा। तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और साथ ही इसमें आपको मिलेंगे 2012 से 22 तक के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। 527 पेज की ये पीडीएफ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फटाफट परचेज करें। हजारों बच्चे परचेज कर चुके हैं और आपके पास तैयारी करने का बहुत ही कम समय बचा है। 24 अप्रैल को एग्जाम है और तैयारी आपकी इसी Crash course से होगी, क्योंकि कम समय में वही पढ़ें जो एग्जाम में आए, ठीक है। तो फटाफट वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, परचेज कर लीजिए और अपनी ज़बरदस्त तैयारी शुरू कर दें। अभी भी आपके पास तैयारी करने का समय है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, किस मंत्रालय द्वारा केंद्रीकृत अधिकार अनुमोदन के लिए गति शक्ति संचार पोर्टल का विमोचन किया गया? सिक्स का जवाब दें सभी लोग। किस मंत्रालय द्वारा केंद्रीकृत अधिकार अनुमोदन के लिए गति शक्ति संचार पोर्टल का जो है विमोचन किया गया है? ये संचार मंत्रालय के दूरसंचार विभाग द्वारा किया गया है इसका विमोचन, ठीक है। सिक्स का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, बैंकॉक में आयोजित उबेर कप 2022 जो है किस देश ने जीता? छापने वाला प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा इस प्रश्न को सभी लोग, स्टार लगा के नोट करिएगा। बैंकॉक में आयोजित उबेर कप 2022 किस देश ने जीता? दक्षिण कोरिया ने जीता, ठीक है। ये छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लेना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि देव सहायम पिल्लई को वेटिकन सिटी में पोप फ्रांसिस द्वारा संत घोषित किया गया। यह उपलब्धि हासिल करने वाले जो है पहले भारतीय बने। उनका जन्म किस राज्य में हुआ? तो ध्यान रखना, इनका जन्म हुआ था तमिलनाडु में। एट का जितने भी लोग यहाँ पे ए जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। मई 2022 में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश की संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित किए थे? इंपॉर्टेंट है, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। और कल से ज़बरदस्त क्लासेस होंगी आपकी, ठीक है, यानी कि जितने भी जैसे आपके सब्जेक्ट हो गए, हिंदी हो गया, रीजनिंग हो गया एंड जीके जीएस हो गया, इनके जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वही करवाऊंगा जो एग्जाम में जिनसे क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं। तो बिल्कुल तैयार रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो वो देश कौन सा है भाई? जमैका, ध्यान रखना जमैका है, ठीक है। चलिए सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया है? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला का उद्घाटन जो किया गया है हैदराबाद में किया गया है। टेन का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए 26 मई 2022 को राष्ट्रपति ने किस शहर में पहले राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है? बताएं सब लोग। 26 मई 2022 को राष्ट्रपति ने किस शहर में पहले राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है? और करंट के जो क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में वो 2022 के ही पूछे जाएंगे, 23 के बहुत ही मुश्किल हैं क्वेश्चन आए आपके एग्जाम में, बहुत ही के जनवरी का पूछा जा सकता है, जनवरी का। तो इसका जो है उद्घाटन किस शहर में किया गया है? ध्यान रखना तिरुवनंतपुरम में किया गया है, ठीक है। चलिए 11 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा स्वदेश निर्मित दो युद्धपोतों सूरत और उदयगिरी को कहाँ लॉन्च किया गया है? ये मुंबई में लॉन्च किया गया है, ठीक है। 12 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को मानद commander of the order of the British Empire से सम्मानित किया है? निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को मानद commander of the order of the British Empire से सम्मानित किया है? वो व्यक्ति हैं अजय पीरमाल, ठीक है। चलिए 13 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। इस्तांबुल में आयोजित विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 52 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? सीधे एग्जाम में छापने वाला प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा। इस्तांबुल में आयोजित विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 52 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? तो नोट करिए, नाम नोट करिए, निकहत जरीन, ठीक है। 14 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। कई बार ये एग्जाम में अभी पूछा जा चुका है तो इस बार भी पूछा जा सकता है, अभी भी बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए मई 2022 में आयोजित 12वीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 का खिताब किस राज्य ने अपने नाम किया? बताइए किस राज्य ने अपने नाम किया? ओडिशा, ओडिशा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 15 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। हाल ही में संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने किस शैक्षणिक संस्थान में भारत में 5G call का पहला सफल परीक्षण किया है? जानकारी के लिए अच्छा है प्रश्न, एग्जाम में आए चाहे ना आए ये वाला।
आईआईटी मद्रास आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, यहीं सफल परीक्षण किया गया है फाइव जी कॉल का। चलिए आगे चलते हैं। नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के विशेषज्ञों की एक टीम ने 8830 मीटर की जो है ऊंचाई पर किस पर्वत पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र स्थापित किया है? ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा इस प्रश्न को। नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के विशेषज्ञों की एक टीम ने 8830 मीटर की ऊंचाई पर किस पर्वत पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र स्थापित किया? ये माउंट एवरेस्ट पर किया गया, ठीक है। 17 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से किस देश ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप की सहायता से दुनिया के पहले रहने योग्य ग्रह की खोज की योजना बनाई है? किस देश ने? 18 का जवाब देने का प्रयास करेंगे भाई। सभी को गुड इवनिंग। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लो, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। एग्जाम बाद का प्रोसेस क्या होता है, काउंसलिंग में क्या क्या करना पड़ता है, एडमिशन में क्या क्या करना पड़ता है, क्या गलती आपको एडमिशन में नहीं करनी है, क्या गलती काउंसलिंग में नहीं करनी है, ताकि आपकी काउंसलिंग जो है सही तरीके से हो सके। तो 18 का जवाब देने का प्रयास करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो वो देश ध्यान रखना, वो देश है चीन, ठीक है। 18 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस भारतीय कंपनी ने संयुक्त अरब अमीरात की प्रमुख टी ट्वेंटी लीग में एक फ्रेंचाइजी का अधिग्रहण किया है? किस कंपनी ने, बताइए। 19 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो वो कंपनी है अडानी स्पोर्ट लाइन, ठीक है। 19 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपना पहला सरकारी ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की घोषणा की है? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट करिए सभी लोग। और बीएड से रिलेटेड भाई कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, या इंस्टा पे भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपना पहला सरकारी ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की घोषणा की है? वो राज्य है केरल, ठीक है। एक बार फिर से कह रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है। चलिए, किस संस्था द्वारा 10 लाख महिला आशा कार्यकर्ताओं को ग्लोबल हेल्थ लीडर अवार्ड से सम्मानित किया है? किस संस्था द्वारा? देखिए जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं इनका मुख्यालय, फुल फॉर्म, किसने सदस्य देश हैं, ये जरूर पता होना चाहिए, ठीक है। 21 का जवाब दें। W H O, World Health Organization, ठीक है, फुल फॉर्म इसका होता है, ठीक है। आप लोगों से प्रश्न है डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई एंड इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कमेंट बॉक्स में छापेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, English Premier League football 2021-22 का खिताब निम्नलिखित में से किस टीम ने जीता था? बताइए। 22 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
किस टीम ने जीता था? मैनचेस्टर सिटी ने, ठीक है। चलिए 22 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश ने मंकी पॉक्स से पीड़ित मरीजों के लिए 21 दिन का अनिवार्य क्वारंटाइन शुरू किया तथा ऐसा करने वाला देश का पहला देश बन गया? एग्जाम में पूछा जा सकता है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट लिख के। 23 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित में से किस देश ने मंकी पॉक्स से पीड़ित मरीजों के लिए 21 दिन का अनिवार्य क्वारंटाइन शुरू किया है तथा ऐसा करने वाला वह पहला देश बन गया है? तो वो है बेल्जियम, ठीक है। 23 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय मूल के किस बिजनेसमैन को दूसरी बार लंदन बरो ऑफ साउथवार्क के जो है मेयर के रूप में चुना गया है? 24 का जवाब दें, सुनील चोपड़ा, ठीक है, को चुना गया है। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से जो है किस किसे जो है भारतीय सेना की जो है पहली महिला कॉम्बैट एविएटर के रूप में आर्मी एविएशन क्रॉप्स में शामिल किया है, किसे बताइए? 25 को जवाब दें। 25 क्वेश्चंस और अभी आपकी बाकी हैं। और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर से जरूर आप लोग ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूं। चलिए, वो है कैप्टन अभिलाषा बराक, ध्यान रखना। 25 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर के प्रगति मैदान में 27 मई को देश के सबसे बड़े ड्रोन महोत्सव भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया है? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा सभी लोग। वो शहर का नाम बताएं जहां भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया गया। न्यू दिल्ली में किया गया, ठीक है, न्यू दिल्ली। चलिए डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस हिंदी लेखिका को उनके उपन्यास रेत समाधि यानी कि टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है, जिसे डेजी रॉकवेल ने ट्रांसलेट किया है? यह भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो नोट कर लीजिएगा। वो हिंदी लेखिका हैं गीतांजलि श्री, गीतांजलि श्री हैं, ठीक है। चलिए 27 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किसानों को आवश्यक वैज्ञानिक जानकारी प्रदान करने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में दूधवाणी नामक एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन किया है? बताइए। 28 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो ये किया गया है कहाँ? गुजरात में किया गया है, ठीक है। 28 का जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने जो है किस राज्य में तंबाकू की खपत को नियंत्रित करने के प्रयासों को देखते हुए राज्य को विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है? बताइए सब लोग। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं।
वो राज्य कौन सा है? तो वो राज्य है झारखंड, ठीक है। 29 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? 31 मई को, नोट कर लीजिएगा, 31 मई को तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है, ठीक है। चलिए, भुवनेश्वर में आयोजित राष्ट्रीय खनिज कांग्रेस में कोयला मंत्रालय द्वारा किस वर्ष तक 100 मिलियन टन कोयला गैसीकरण प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? 30 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो ये रखा गया है लक्ष्य 2030 तक, ठीक है। चलिए 30 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि भारतीय वायुसेना में ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह को मरणोपरांत किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? बताइए, कैप्टन वरुण सिंह को मरणोपरांत किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया, ठीक है। 31 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। ग्रीनको कंपनी द्वारा किस राज्य में 1500 करोड़ की 5230 मेगावाट की एकीकृत अक्षय ऊर्जा भंडारण परियोजना की नींव रखी है? किस राज्य में? 32 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। ये किया गया है कुरनूल हर आंध्र प्रदेश में, ठीक है। चलिए 32 का जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। किस देश में स्थित दुनिया का सबसे बड़ा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज यात्रियों के लिए खोल दिया गया है? इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। 33 का जवाब दें सब लोग। यह किया गया है चेक गणराज्य में, ठीक है। 33 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ब्रिक्स देशों के न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा की है, यह किस राज्य में खोला जाएगा? ब्रिक्स, ब्रिक्स से क्वेश्चन आया करता है। और सबसे अंतिम बैठक इस बार जो है साउथ अफ्रीका में की जाएगी। 2022 वाली चाइना में की गई थी और इससे पहले इंडिया में, उससे पहले रसिया, उसके बाद ब्रिक्स। बताएं सब लोग, ब्रिक्स देशों के न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा की है, यह किस राज्य में खोला जाएगा? यह खोला जाएगा गुजरात में, ठीक है। 34 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, किस केंद्रीय मंत्री ने दावोस में हुए विश्व आर्थिक मंच यानी कि WEF की बैठक में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया? 35 को जवाब दें सब लोग। तो वो केंद्रीय मंत्री थे पीयूष गोयल, ठीक है। 35 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में आयोजित महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2022 का खिताब किस टीम ने जीता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। हाल ही में आयोजित महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2022 का खिताब किस टीम ने जीत लिया? सुपर नोवाच आपका सही हो जाएगा। 36 का जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग यानी कि जीएसआई ने बिहार के किस जिले में भारत के सबसे बड़े स्वर्ण भंडार का पता लगाया है? जमुई में, ठीक है। चलिए 37 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित योजनाओं के संबंध में कौन जो है सम्मिलित नहीं है? 38 का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
इसमें देखिए सभी योजना आपकी सही है, ठीक है, सभी। चलिए आगे चलते हैं। अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की इकाई अडानी हाइब्रिड एनर्जी लिमिटेड ने राजस्थान के किस शहर में भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड ऊर्जा उत्पादन संयंत्र का परिचालन शुरू किया है? किस शहर में राजस्थान के, बताइए सब लोग। 39 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो ये किया गया है जैसलमेर में, ठीक है। 39 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, जैव विविधता का विस्तृत रजिस्टर तैयार करने वाला पहला मेट्रो शहर जो है हाल ही में कौन बन गया है? जैव विविधता का विस्तृत रजिस्टर तैयार करने वाला पहला मेट्रो शहर हाल ही में कौन बन गया है? कोलकाता बन गया है, ठीक है। 40 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, हाल ही में किस देश की नर्स अन्ना कवाले दुआ को दुबई में आयोजित एक पुरस्कार समारोह में Esther Guardian global nursing award 2022 से सम्मानित किया है? वो कौन सा देश है भाई? केन्या है, ध्यान रखना। 41 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा जो है बालिका सशक्तिकरण मिशन की शुरुआत की गई है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। सभी को भाई गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। वीडियो को लाइक शेयर करो सभी लोग और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो ये किया गया है एनटीपीसी के द्वारा, ठीक है, एनटीपीसी। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में नाटो साइबर सुरक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बना? सभी लोग जवाब दें। हाल ही में नाटो साइबर सुरक्षा या रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो बन गया है दक्षिण कोरिया, ठीक है। चलिए 43 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और नाटो में इस समय सदस्य कितने हैं? 30 सदस्य हैं, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने किसे champions of the earth lifetime achievement award से सम्मानित किया है? बताइए किसे? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। और नाटो का मुख्यालय याद रखिएगा ब्रुसेल्स, उसका मुख्यालय पूछा जा सकता है। डेविड एटनबरो को जो है सम्मानित किया गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, all England open badminton championship 2022 के संबंध में कौन सा कथन सही है? बताइए कौन सा कथन सही है? 45 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। डेनमार्क के क्यूटर एक्सेलेशन ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया, बिल्कुल सही है। भारत के लक्ष्य सेन ने रजत पदक जीता था इसमें, तो ये वाला आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो दोनों कथन आपके सही हैं, ठीक है। All England open badminton championship 2022 में जो है भारत के जो है लक्ष्य सेन ने रजत पदक जीता था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, शहीद दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत के किस शहर में विलोपी भारत गैलरी का उद्घाटन किया है?
तो ये किया गया है कोलकाता में, ठीक है। 46 का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, चयनित स्थानों पर बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन न्यूट्रल खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो वो बन गया है केरल। 47 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, अल्पसंख्यक महिलाओं के नेतृत्व विकास के लिए शुरू की गई योजना नई रोशनी का संबंध किस मंत्रालय से है? तो इसका संबंध है किससे मंत्रालय से, बताइए सब लोग। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पे भी आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं, seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। कॉल्स नहीं करना है, जो भी क्वेरीज हों आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करके छोड़ दिया करें, सभी का रिप्लाई दिया जाएगा। तो ये अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय से जो है संबंध है, ध्यान रखना। नई रोशनी का संबंध 48 का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, Norwegian Academy of Science and Letters ने किस अमेरिकी गणितज्ञ को टोपोलॉजी में उनके व्यापक योगदान के लिए वर्ष 2022 के एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया है? किस अमेरिकी गणितज्ञ को? ये डेनिस पॉर्नेल सुलिवन को किया गया है, ठीक है। चलिए लास्ट प्रश्न, फिलीपींस में आयोजित एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता है? कतई जहर वाला प्रश्न है, कांस्य पदक जीता इसमें पीवी सिंधु ने, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थे आज की कला वर्ग की, सॉरी करंट अफेयर की जो है दसवीं क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना छोटा सा फीडबैक जरूर दीजिएगा, और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं बताया करूं उनको आपको नोट करना है, ठीक है। तो चलिए अपना स्कोर भी ज़रूर बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और इसकी पीडीएफ आप अगर आपको टेलीग्राम पे चाहिए तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाए, वहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। Okay, thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जो क्लासेस हैं, कोई भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you so much. Video को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।